Good morning students. Lesson three के फ़र्स्ट सेशन में हमने आपको कहानी पढ़ाई थी, सोना। आज हम उसके प्रश्न उत्तर सॉल्व करने जा रहे हैं। तो मौखिक में फ़र्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिरण का नाम क्या रखा गया? तो हिरण का नाम सोना रखा गया। क्वेश्चन नंबर टू, लेखिका कहाँ रहती थी? तो लेखिका विद्यालय के छात्रावास में रहती थी। क्वेश्चन नंबर थ्री, सोना की सखी का क्या नाम था? तो सोना की सखी का नाम फ्लोरा था। क्वेश्चन नंबर फोर, गर्मियों में लेखिका पर्यटन के लिए कहाँ गई? तो आपका उत्तर है कि गर्मियों में लेखिका पर्यटन के लिए बद्रीनाथ गई। क्वेश्चन नंबर फाइव, बद्रीनाथ से लौटने के बाद लेखिका को कौन सा दुखद समाचार मिला? तो क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर है, बद्रीनाथ से लौटने के बाद लेखिका को सोना की मृत्यु का दुखद समाचार मिला। आपके वर्ड मीनिंग, शिशुअवस्था, शिशुकाल, छलकना यानी गिरना, निष्ठुरता, कठोरता, तन्मय, किसी कार्य में बहुत मग्न रहना यानी कि लग्न से कार्य करना, कौतुक, उत्साह, व्यस्त, किसी कार्य में रत, धूप एक प्रकार की घास, पानीदार जिसमें पानी भरा हो, व्यथा, कष्ट, बहुमूल्य, कीमती, अथाह बहुत अधिक गहरा, निरीक्षण, खोज, परिचित, जान पहचान वाला, सख्य यानी कि मित्रता, दोस्त। लिखित प्रश्न आपको बच्चों नीचे दिए जा रहे हैं। After exercise first we will start question number two. Sona dash रंग की दिखाई देती थी, सुनहरे। ख, विद्यालय और छात्रावास के छात्राओं के निकट सोना बहुत अपने पहले कौतुक का कारण रही। ग, फ्लोरा ने डैश बच्चों को जन्म दिया यानी कि चार बच्चों को जन्म दिया था। लेखिका ने गर्मियों में की यात्रा का कार्यक्रम बनाया। कौन सी यात्रा थी वो? बद्रीनाथ की यात्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेरे प्रति यानी लेखिका के प्रति प्रदर्शन के उसके कई थे क्या प्रकार, यानी कि कई प्रकार से वह लेखिका के प्रति अपना प्रेम प्रदर्शित करती थी। क्वेश्चन नंबर थ्री, शिकारी सोना को कहाँ से लाए थे? जंगल से। ख, सोना की सखी का क्या नाम था? All of you know, Flora. लेखिका गर्मी में कहाँ गई थी? वह बद्रीनाथ की यात्रा पर गई थी, यानी कि third option is correct. Fourth, लेखिका के बद्रीनाथ से लौटने के बाद कौन उसके कंधे पर आ बैठा था? तो कौन आकर बैठ गया था? गोधुली।
किसने बिना बोले ही लेखिका को अप्रिय समाचार दे दिया? किसने दिया था? माली ने। क्वेश्चन नंबर फोर, सही तथा गलत का निशान लगाइए। सोना का लघु शरीर सुनहरे रंग के रेशमी लच्छों की कोमल गांठ के समान था। यस, करेक्ट। ख, सवेरे छात्रावास में क्रियाशीलता नहीं रहती थी, यानी कि शोर नहीं रहता था, कोई मतलब कोई भी कार्य नहीं होता था, गलत होता था। किसी बालिका को लेखिका का स्मरण हो आया और वह अनाथ शावक यानी कि उस हिरण का, हिरनी का जो बच्चा था यानी कि सोना को उनके पास ले आई थी। सही। मेरे प्रति यानी कि लेखिका के प्रति उसकी शत्रुता के कई प्रकार थे। नहीं, गलत। भीतर आने पर सोना लेखिका के पैरों से अपना शरीर रगड़ने लगती। सही। भाषा बोध में देखिए विलोम शब्द, सुरक्षित, असुरक्षित, स्वीकार, अस्वीकार, निश्चित, अनिश्चित, संतुलित, असंतुलित, पसंद, नापसंद, भीतर, बाहर, स्नेह, निष्ठुर, सम्मिलित, असम्मिलित, अहिंसक, हिंसक, परिचित, अपरिचित। निम्नलिखित समस्त पदों का विग्रह कीजिए तथा समास का नाम भी लिखिए। तो हिरण शावक यानी कि हिरण का शावक, यहाँ पर षष्ठी विभक्त, षष्ठी तत्पुरुष समास है, क्योंकि षष्ठी में क्या होता है, संबंध को दिखाया जाता है, जहाँ पर का, की, के का प्रयोग होता है। मृग समूह, मृग का समूह यानी कि सेम, षष्ठी तत्पुरुष समास। विद्यालय, विद्या का आलय, विद्या का घर, यहाँ पर भी षष्ठी तत्पुरुष समास। शिशु अवस्था, शिशु की अवस्था, तो षष्ठी तत्पुरुष समास। ग्रीष्मावकाश यानी कि ग्रीष्म का अवकाश, गर्मी की छुट्टियाँ, षष्ठी तत्पुरुष समास। निम्नलिखित में सही उपसर्ग जोड़कर नए शब्द बनाइए। तो जीवन में आप उपसर्ग जोड़कर बना आजीवन, अंत में अ उपसर्ग को जोड़कर बनाया हमने अनंत, यश में अप का प्रयोग किया गया तो बना अपयश, चर में अ का प्रयोग किया गया अ उपसर्ग का तो बना अचर, संकोच में नी, नी उपसर्ग का प्रयोग किया गया तो निसंकोच। हार में प्र उपसर्ग का प्रयोग किया गया है तो प्रहार, गुण में अवगुण, गुण में अव उपसर्ग का प्रयोग किया गया है तो अवगुण, हिंसा में अ उपसर्ग का प्रयोग किया गया है तो अहिंसा, मान में अप का प्रयोग किया गया है अप उपसर्ग का तो अपमान, और अधीन में पर उपसर्ग का प्रयोग किया गया है तो पराधीन। लिखित प्रश्न, सोना को किसने पाला? तो सोना को लेखिका ने पाला। सोना को क्या पस खाना पसंद था? तो सोना को बिस्कुट को छोड़कर सभी खाद्य पदार्थ पसंद थे, जिसमें हरी सब्जियां भी सम्मिलित थीं। बच्चों, ये सभी प्रश्न मैं आपको बार बार रिपीट कर रही हूँ। आपको लिखित और मौखिक प्रश्न दोनों ही अपनी फेयर कॉपी में करने हैं, बहुत ध्यान से कीजिएगा।
क्वेश्चन नंबर थ्री, सोना को छोटे बच्चे अधिक प्रिय क्यों थे? तो सोना को छोटे बच्चों के साथ खेलने के लिए अधिक समय मिलता था, इसलिए इसे छोटे बच्चे अधिक प्रिय थे या पसंद थे। क्वेश्चन नंबर फोर, सोना अपनी माँ से क्यों बिछुड़ गई थी? तो जब मृग यानी कि हिरन का समूह शिकारियों की आहट से घबराकर भागा, तब सोना की माँ प्रसूता होने के कारण भागने में असमर्थ थी। उसने सोना का जीवन बचाने के लिए अपने प्राण दे दिए। इस प्रकार सोना अपनी माँ से बिछुड़ गई, यानी कि उसकी माँ की मृत्यु हो गई थी। क्वेश्चन नंबर फाइव, छात्राएँ सोना का श्रृंगार कैसे करती थी? तो इसका उत्तर है कि सोना के छात्रावास में पहुँचते ही कोई छात्रा उसके माथे पर कुमकुम का बड़ा सा टीका लगा देती, तो कोई गले में रिबन बांधकर पूजा के बताशे खिला देती। तो बच्चों, आप क्वेश्चंस को ध्यान से कीजिएगा, वर्ड मीनिंग लर्न करेंगे। तो आज बस इतना ही। Today is enough. Thank you and have a nice day. Stay safe.